हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। तो आज की इस वीडियो में मैं आप सभी बच्चों को यूई सेमेस्टर टू आपका पेपर है, देखिए कॉमन कोर्सेज सिक्स का पेपर हमारे पास है, ग्लोबल सिटीजनशिप फॉर एजुकेशन, हमारे पास सस्टेनेबल डेवलपमेंट का। इस पेपर में देखिए मैंने आपको लगभग छः लेक्चर कंप्लीट करवा दिए थे। ये हमारा सातवां नंबर का लेक्चर है, जिसमें जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखिए गवर्नेंस के टॉपिक से, सस्टेनेबल डेवलपमेंट से पूछे जाएंगे, वो मैं आपको यहाँ पर कवर करने की कोशिश करता हूँ। ठीक है, तो चलिए आज के वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर अगर नहीं हुआ है तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ में बेल आइकन पर क्लिक कर लीजिए ताकि इसी प्रकार आपको हमारे हर वीडियो नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो देखिए सबसे पहले सवाल आपसे पूछा जा सकता है गवर्नेंस टॉपिक में से कि who is the chairman of the NITI Aayog. देखिए नीति आयोग के जो अध्यक्ष होते हैं बेसिकली वो कौन होते हैं हमें बताना है। इंडियाज प्रेसिडेंट, भारत के राष्ट्रपति, मिनिस्टर ऑफ फाइनेंस, वित्त मंत्री बेसिकली दिखा सकते हैं, प्राइम मिनिस्टर और minister of planning and development, या फिर कौन होते हैं, ठीक है, बताना हमें। तो याद रखिएगा जो नीति आयोग होता है उसके जो चेयरमैन होते हैं वो भारत के राष्ट्रपति होते हैं। तो the prime minister holds ex official chairmanship all provincial, जो सारे के सारे मिनिस्टर अंतर्गत आते हैं, ये सारे के सारे नीति आयोग के अध्यक्ष कौन हो जाएगा, तो भारत के प्रधानमंत्री। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, थ्री। और यही सवाल को अगर इंग्लिश में आपसे पूछ, सॉरी हिंदी में पूछा जाए तो नीति आयोग के अध्यक्ष कौन है, तो याद रखिए भारत के प्रधानमंत्री। प्रधानमंत्री जो पद होता है वो अध्यक्ष करते हैं, अध्यक्षता करते हैं। सभी प्रांतीय मुख्यमंत्री, केंद्र शासित प्रदेशों के लेफ्टिनेंट गवर्नर हो गया, प्रधानमंत्री द्वारा नियुक्त एक क्या करते हैं, उपाध्यक्ष गवर्निंग काउंसिल बनाते हैं। ठीक है, फिर अगला सवाल देखिए आपसे यहाँ से पूछा हुआ है। देखिए हमने पहले प्रीवियस वीडियो में ये सारे के सारे टॉपिक कंप्लीट कर लिए थे, इंडियन फॉरेस्ट एक्ट के बारे में, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के बारे में। आज के टॉपिक में गवर्नेंस पढ़ रहे हैं हम लोग। तो इस टॉपिक में देखिए पूछा गया और अगला सवाल है कि which form of government structure does India's constitution provide. देखिए भारत का ऐसा कौन सा संविधान है, किस प्रकार की सरकारी संरचना प्रदान करता है, ये डेमोक्रेटिव है, सेमी डेमोक्रेटिव है, या फिर पार्लियामेंट्री या फिर प्रेसिडेंशियल है, किस प्रकार का देखिए हमारा जो गवर्नमेंट सिस्टम चलता है वो बताना है। तो हमारा जो भारत है वो बेसिकली संसद पे बेस है, संसदीय बेस्ड है, मतलब एक हमारे पास अपर हाउस एक लोअर हाउस, ठीक है, लोकसभा राज्यसभा बेस्ड है, इसलिए क्या हो जाएगा पार्लियामेंट्री, ऑप्शन नंबर थ्री। हिंदी में से कहा जाए तो भारत का संविधान किस प्रकार की सरकारी संरचना प्रदान करता है, तो हो जाएगा संसदीय प्रकार की। और संसद में हम लोग पास दो भवन हो गए, एक लोकसभा एक राज्यसभा। अगला सवाल देखिए आपसे पूछा जाएगा कि which of the following characteristics is not of excellent governance. देखिए कौन सा जो है एक कह सकते हैं हमारे पास गवर्नमेंट का एक उत्कृष्ट उदाहरण नहीं है, accountability, transparency, rule of law या फिर रेड टेपिज्म। तो इसमें से कौन सा नहीं, अकाउंटेबिलिटी होता है, गवर्नमेंट ट्रांसपेरेंसी भी चलती है, रूल ऑफ लॉ भी चलता है, लेकिन रेड टेपिज्म नहीं चलता है। तो इससे ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, फोर। और हिंदी में से कहा जाए तो जो लाल अफीती होती है बेसिकली वो नहीं होती इसे, इसलिए ऑप्शन नंबर क्या होगा, फोर। और इसका सवाल इंग्लिश में लिखा हुआ है। तो आप सभी बच्चों को देखिए हिंदी इंग्लिश मैंने दोनों ही कर दिया ताकि किसी बच्चे को दिक्कत ना हो, क्योंकि बहुत से बच्चे वीडियो कमेंट करते हैं कि सर आपने इंग्लिश बताया हिंदी में बताया, तो लीजिए मैंने आपके लिए दोनों ही भाषा बता दिया ताकि जो बच्चा इंग्लिश में लिखना चाहे इंग्लिश में लिख लीजिएगा, जो बच्चा हिंदी लिखना चाहे वो हिंदी में लिख सकता है। ठीक है, देखिए फिर अगला सवाल आपसे पूछा हुआ है, the concept of sustainable development become popular as the Brundtland sorry Brundtland report in the year. देखिए एक आपसे तो ये पूछा जाएगा, और इस टाइम जो हमारा सस्टेनेबल डेवलपमेंट वर्ड है उस टाइम कौन से देश से बेसी अपनाया था, नॉर्वे के। मैंने आपको पहला ही वीडियो या फिर सेकंड नंबर वीडियो बताया था, नॉर्वे के कौन थे, कमेंट बॉक्स में बताइएगा, मैंने आपको हिंट कर दिया। तो यहाँ पर जो सस्टेनेबल जो डेवलपमेंट वर्ड है बेसिकली पॉपुलर क्यों हुआ, जब ब्रुंटलैंड रिपोर्ट में इसका मेंशन किया गया था, कौन सा साल था वो, तो याद रखिए उन्नीस सौ सतासी। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, बी नंबर इसका राइट आंसर होगा।
फिर अगला हमारे पास सतत विकास की अवधारणा वर्ष में, जो इसी को देखिए हिंदी में लिख दिया गया कि जो ब्रंटलैंड रिपोर्ट था कब लोकप्रिय हुई, तो उन्नीस सौ सतासी, ऑप्शन नंबर बी। तो इसलिए हिंदी इंग्लिश दोनों का फायदा होगा आप सभी बच्चों को। फिर अगला हमारे पास sustainable development required judicious use of sustainable development जो किस प्रकार का देखिए विवेकपूर्ण उपयोग चाहता है, नेचुरल रिसोर्सेज का, ह्यूमन रिसोर्सेज का, मैन मेड रिसोर्सेज। देखिए सस्टेनेबल डेवलपमेंट मैंने आपको बार बार बोला है, एक ऐसा डेवलपमेंट जब हम लोग आज की वस्तु को तो उपयोग करना ही है, आज की वस्तु को जितना बेसिकली बर्बाद करना कम करें और भविष्य में आने वाली जो हमारी पीढ़ी उनके लिए रखें, इस प्रकार डेवलपमेंट को हम लोग सस्टेनेबल डेवलपमेंट के अंदर रखते हैं। तो इसमें कौन सी चीज़ों को हम लोग देखिए कम कह सकते हैं, उसका विवेकपूर्ण उपयोग करना चाहिए, तो हो जाएगा नेचुरल रिसोर्सेज। हमारे पे जो प्राकृतिक संसाधन है उनका हमें इस प्रकार से उपयोग करना है, इसलिए ऑप्शन नंबर क्या होगा ए। और इसे हिंदी में कहा जाए तो प्राकृतिक संसाधन, तो हिंदी में सवाल लिखा हुआ है कि सतत विकास के विवेकपूर्ण उपयोग की आवश्यकता है प्राकृतिक संसाधन, ऑप्शन नंबर ए। फिर अगला है हमारे पास how many sustainable development को, देखिए ये सवाल VBI sustainable development total कितने गोल्स है जो यूनाइटेड नेशन के द्वारा बेसिकली दिया हुआ अठारह, ऑप्शन नंबर फिर बी हमारे पास सत्रह, ऑप्शन नंबर सी पंद्रह, ऑप्शन नंबर बीस। तो हिंदी क्या हो जाएगा हमारे पास टोटल सत्रह गोल्स इसके अंतर्गत आते हैं, ठीक है। फिर यही बात हिंदी में लिखी जाए तो संयुक्त राष्ट्र द्वारा कितने सतत विकास लक्ष्य दिए गए हैं, तो क्या हो जाएगा सत्रह, ऑप्शन नंबर बी। फिर अगला है देखिए हमारे पास choose the correct option which define sustainable development. देखिए इनमें से कौन सा जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट का परिभाषित करता है उसे बताना। Take care of your future, हमें अपने भविष्य के जो फ्यूचर जनरेशन लोग हैं उनका अच्छा ध्यान रखना चाहिए। Take care by by only our से अपना ही सिर्फ ध्यान रखना है, या फिर taking care of all our self and the future, देखिए अपना भी ध्यान रखना है साथ साथ जो फ्यूचर के लोग उनका भी ध्यान रखना है। तो यही तो हम लोग सीखते हैं सस्टेनेबल डेवलपमेंट में, इसलिए ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा सी नंबर इसका सही उत्तर हो जाएगा। और ये बात हिंदी में लिखा जाए तो अपना और भविष्य का भी ख्याल रख के हमें क्या करना है, उस प्रकार का इस्तेमाल करना संसाधनों का, इसलिए सतत उसमें विकास का ये उदाहरण हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर सी। फिर अगला सवाल तीसरा नंबर हमारे पास, which organisation has made the sustainable development goals, किसने देखिए सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल बेसिकली बनाया, United Nation, League of Nation, UNICEF या फिर वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन। तो किनके द्वारा दिया गया था सस्टेनेबल डेवलपमेंट, तो याद रखिएगा यूनाइटेड नेशन कौन सा देश था, तो नॉर्वे था, और कौन सा रिपोर्ट था, ब्रुंटलैंड रिपोर्ट था नाइनटीन एटी सेवन का, ठीक है, ये बात आपको याद रखना है। तो किस संस्था ने सतत विकास के लक्ष्य को अपना है, वो हो जाएगा संयुक्त राष्ट्र यूनाइटेड नेशन, हिंदी में कहा जाए तो, ठीक है। फिर अगला हमारे पास which of the following sources of energy is from a, अच्छा यहाँ पर फ्रॉम आ हुआ, ठीक है, ठीक से लिखा हुआ, इस फ्रॉम ए रिन्यूएबल सोर्स। देखिए इनमें से कौन सा रिन्यूएबल सोर्स उदाहरण, यानी हमारे पास नवीकरणीय संसाधन उदाहरण है, तो जिससे देखिए हम लोग फिर से बेसिकली बना सकते हैं, उसको रखते हैं, या फिर हमारे पास बहुत ज़्यादा मात्रा में अवेलेबल है, तो वुड फिर से खत्म हो जाएगा, नहीं बनेगा, कोल भी नहीं बनेगा, पेट्रोल भी खत्म नहीं बनेगा, लेकिन सोलर एनर्जी हमारे पास इतना मात्रा में है कि हम लोग इससे कार्य कर सकते हैं। तो एक प्रकार का ये क्या है, रिन्यूएबल रिसोर्सेज है। तो इसे हिंदी में कहा जाए तो निम्नलिखित में से कौन सा ऊर्जा का स्रोत जो है वो नवीकरणीय सोर्स है, तो क्या हो जाएगा, सौर ऊर्जा इसका राइट आंसर हो जाएगा। फिर अगला सवाल आपसे पूछा हुआ है कि we need to realise our moral and ethical obligation to, देखिए हमारे जो नैतिक कहते हैं या फिर नैतिक कर्तव्य हमें समझने के लिए किस प्रकार की आवश्यकता होती है, हमें अपनी धरती माँ को समझना चाहिए और हमारे जो जनरेशन आने वाले फ्यूचर के उनके हिसाब से सोच के चलना चाहिए। ये हमारे बेसिकली मोरल एजुकेशन या फिर एथिकल ऑब्लिगेशन होने चाहिए, इसलिए बोथ ए एंड बी क्या हो जाएगा इसका सही जवाब। और हिंदी में कहा जाए तो हमें अपनी नैतिक और नैतिक दायित्वों को समझने के लिए आवश्यकता होती है धरती माता के भी और हमारी आने वाली पीढ़ियों के भी, इसलिए सी हो जाएगा और दोनों ए और बी कथन क्या है सही है।
फिर अगला हमारे पास the concept of sustainable development is, देखिए जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट कंसेप्ट है ईजी एंड प्रैक्टिकल है, सब्जेक्टिव और कॉम्प्लेक्स है, या फिर एक यूटोपियन आइडिया है जिसे हम लोग प्रैक्टिस में नहीं ला सकते हैं, या फिर सारे कथन यहाँ पर सही है। तो यहाँ पर देखिए सही उत्तर क्या हो जाएगा, ये क्या है, एक सब्जेक्टिव बेसिकली है और एक कॉम्प्लेक्स आइडिया है। और हिंदी में कहा जाए सतत विकास की जो अवधारणा है वो क्या है, बहुत ही व्यक्तिपरक और क्या है जटिल। लेकिन ये कह सकते हैं कि ये आज का हमारा, अगर आज इस पर हम लोग चलते हैं तो भविष्य हमारा इस पर अच्छा होगा, इसलिए हम लोग इस गोल को अपना के चल रहे हैं, सस्टेनेबल डेवलपमेंट के गोल पे काम कर रहे हैं। अगला सवाल है which of the this year non renewable. देखिए जिसे हम लोग फिर से प्राप्त नहीं कर सकते, तो यहीं से दिख रहा है क्या कोयला क्या खत्म होने में फिर से मिल सकता नहीं, लेकिन विंड पावर हमारे पास बहुत मात्रा में फिर से प्राप्त कर सकते हैं, सोलर एनर्जी भी, हाइड्रो, ये सब मिल सकता है। लेकिन कोल अगर एक बार खत्म हो गया तो आप उसे फिर से प्राप्त नहीं कर सकते, इसलिए ऑप्शन नंबर डी। और इसे हिंदी में कहा जाता है कौन सा ऊर्जा का अनवीकरणीय स्रोत है, तो क्या हो जाएगा कोयला, ऑप्शन नंबर डी। फिर अगला हमारे पास what is the green economy. देखिए ग्रीन इकोनॉमी क्या है हम बताना, एक ग्रेट सॉरी एक green economy is one that promotes economic development while making sure that the environment is protect. एक ऐसा इकोनॉमी या फिर अर्थव्यवस्था हमारे पर जहाँ पर हम लोग डेवलपमेंट तो जरूर करें लेकिन हमारा जो एनवायरनमेंट है वो भी प्रोटेक्ट रहे, या फिर ऐसा इकोनॉमी जो सिर्फ सोशल डेवलपमेंट पे काम करे, या फिर एक ऐसा जो एजुकेशन भी बच्चों में जागरूकता फैला कर रखे, या फिर option number D none of the above, कोई भी कथन सही नहीं है। तो इसका सही उत्तर क्या होगा, हम ग्रीन इकोनॉमी मतलब ही एनवायरनमेंट से जुड़े हुए, तो अगर एनवायरनमेंट को बचाएंगे उस प्रकार इकोनॉमी रखेंगे तो हमारे पास ग्रीन इकोनॉमी होगा, इसलिए ऑप्शन नंबर ए। और यही हो जाएगा हमारे पास ऑप्शन नंबर ए, हरित अर्थव्यवस्था किस प्रकार उदाहरण है, तो ए नंबर होगा सही उदाहरण। देखिए अगला हमारे पास jobs that contribute sustainably to preserving और रिस्टोरिंग द नेचुरल. देखिए ऐसा कौन सा जॉब है बेसिकली जिसमें हम लोग सस्टेनेबल डेवलपमेंट कार्य करते हैं, नेचुरल को बचा सकते हैं, तो किस प्रकार होता है याद रखिएगा ग्रीन कलर्ड हो जाएगा इसका option number C, sorry option number क्या, या तो ये या तो ये, दोनों ही सही है यहाँ पर, इसलिए कोई भी लिख सकते हैं आइदर ए और आइदर बी। और इसे हिंदी में टिक कर सकते हैं आप लोग, डैश ऐसी नौकरी है आप लोग पुट कर सकते हैं इसमें कोई भी जवाब। तो ये हमारे
तो देखिए आपको मालूम होना चाहिए सस्टेनेबल होता क्या है, तो आप इंटरनेट पे चाहे जाकर पढ़ सकते हैं इस बारे में, या फिर मैं आपको छोटी सी यहाँ पर बताने की कोशिश करता हूँ कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट मतलब इस प्रकार का हमें विकास करना है कि हम आज की अपनी ज़रूरतों को पूरा कर सकें और भविष्य में हमारी जो आने वाली पीढ़ियाँ उनका भी हमें देखभाल करके चलना है। तो इस प्रकार के हम लोग जो लक्ष्य को किसमें रखते हैं, सस्टेनेबल डेवलपमेंट के अंदर रखते हैं। तो हमें ये क्यों अपनाना चाहिए, टू सेव इकोलॉजी एनवायरनमेंट। क्या हमें सिर्फ अपने इकोलॉजी को बचाना चाहिए या फिर एनवायरनमेंट को बचा चलना चाहिए? टू सेव मैनकाइंड, क्या हमें आ, कह सकते हैं मानवता के प्रति बचाना चाहिए, या फिर ए और बी सही है या फिर कोई भी कथन सही नहीं है। तो इस पर सही उत्तर तो आपको दिख गया हो, यहाँ पर आंसर सी है, तो ये जरूर सही है। और यहाँ पर अगर आपके पास ये और ये टिक करने बोलता तो आप कौन सा टिक करते हैं, तो इसका बेस्ट ऑप्शन ये रहता है, याद रखिए। ये भी बताते चल रहा हूँ कि एग्जाम में किस प्रकार का आता है, तो क्या छांटना है क्या नहीं छांटना है। और यही सवाल देखिए हिंदी में अगर आपसे पूछा जाए यहाँ पर सतत विकास अपनाना क्यों जरूरी है, ताकि हम अपने मानव जाति को बचा सकें और पर्यावरण और पारिस्थितिकी को क्या करते हैं बचाते चले, इसलिए दोनों ए और बी क्या हो जाएगा इसका सही उत्तर होगा।
अगला हमारे पास sustainable development is necessary, sustainable development जरूरी है, क्यों? बिकॉज यहाँ पर कारण आपको चार कारण दिए गए, बताना कौन सा कारण सही है कौन सा कारण गलत है, ठीक है। तो पहला कारण लिखा हुआ है कि it helps to promote and conserve the environment. ये हमें क्या करता है, अपने जो एनवायरनमेंट है वातावरण को बचाने में या फिर संरक्षित संरक्षण में क्या करता है, मदद करता है। पहला ऑप्शन ये दिया हुआ है। फिर अगला हमारे पास it aware the people for effective use of natural. देखिए ये हमें बताता है कि हम लोग जो हमारे नेचुरल रिसोर्स है, मतलब जो हमारे प्राकृतिक संसाधन है, उनका हम किस प्रकार से सही प्रकार से इस्तेमाल कर सके, तो ये हमारा ऑप्शन नंबर भी हो गया। फिर अगला हमारे पास it aims at sorry it aims at achieving the goal of economic and sustainable development. देखिए इससे हम लोग क्या कर सकते हैं, अपने जो गोल है, जो लक्ष्य बेसिकली किससे जुड़ा हुआ है, इकोनॉमिक अर्थशास्त्र से जुड़ा हुआ और सामाजिक जो डेवलपमेंट कर सकते हैं उससे हम क्या कर सकते हैं, अचीव कर सकते हैं। या फिर option number D all of the above, ये सारे कथन सही है। तो हमारे पास देखिए क्या है, हम लोग बेस्ट अगर बोला जाएगा तो बेस्ट ये वाला है और ये वाला है, लेकिन यहाँ पर हमारे पास ऑल ऑफ द अबव है, इसलिए हम लोग ऑप्शन नंबर क्यों टिक करेंगे, डी नंबर इसका राइट आंसर टिक करेंगे। और ये बात हिंदी में अगर आपसे पूछा जाए कि सतत विकास आवश्यक है क्योंकि यह पर्यावरण को बढ़ावा देने और संरक्षण, देखिए जो जो बात मैंने आपको इंग्लिश में हिंदी में ट्रांसलेट कर दी थी वही बात देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, उपरोक्त सभी क्या होगा, सही उत्तर हो जाएगा। फिर अगला सवाल देखिए आपसे पूछा हुआ है कि which of the following is a major problem of sustainable development, इनमें से कौन सा एक मेजर प्रॉब्लम है किसके लिए, सस्टेनेबल डेवलपमेंट के लिए। तो हमारे पास है turning the concept of sustainability into farming sorry framing policy and rules, या फिर striking a balance between development and its consequent damage to the environment, या फिर बोथ सही या फिर of the none of दो सही है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, पहले बस सी होगा। ऐसे हिंदी में कहा जाए तो सतत विकासनीय धारा के लिए क्या प्रमुख समस्या है, ताकि इसका पता कर सके। तो हमारे पास पहला क्या है, स्थिरता की अवधारणा को बदलना है, नीतियां अपनानी और नियम तरह तरह नियम बनाना ताकि हम इसको अचीव कर पाए, वरना अचीव नहीं कर पाएंगे। विकास और इनके परिणाम से जो भी पर्यावरण होने नुकसान है उनके बीच क्या करना है, संतुलन स्थापित करना है, इसलिए दोनों कथन सही, इसलिए क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, दोनों ए और बी। फिर अगला हमारे पास sustainable forest management were develop in Europe. देखिए सस्टेनेबल जो फॉरेस्ट मैनेजमेंट है वो यूरोप में डेवलप हुआ था, कौन से सेंचुरी में यह बताना है, तो सोलहवीं से लेकर अठारहवीं शताब्दी के बीच में, या सत्रहवीं से अठारहवीं सॉरी सत्रहवीं से अठारहवीं थे, या फिर अठारहवीं उन्नीसवीं। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी सत्रह और अठारह, ऑप्शन नंबर बी टिक करिएगा सही जवाब इसका। और यही बात देखिए अगर आपसे हिंदी में पूछी जाए तो हिंदी में से आप लोग कर लीजिएगा, यहाँ सदियों नहीं होगा, यहाँ पर शताब्दी लिख सकते हैं आप लोग, तो सत्रहवीं और क्या हो जाएगा अठारहवीं, ठीक है, शताब्दी में, तो ऑप्शन नंबर बी इसका सही जवाब होगा। अगला हमारा
कि सतत विकास की उपलब्धि के लिए सभी स्तरों पर किस घटक के सॉरी किस घटक के एकीकरण की हमें आवश्यकता है, पारिस्थितिकी की, आर्थिक और सामाजिक की, या फिर ये दोनों कथन सही है, या फिर इनमें से कोई भी नहीं। तो देखिए सतत विकास की उपलब्धि के लिए अगर हमें सतत विकास या सस्टेनेबल डेवलपमेंट में उपलब्धि चाहिए जीवन में, तो हमें सभी स्तरों पर किस प्रकार की देखिए एकीकरण करना होगा, पारिस्थितिकी मतलब इकोलॉजी पे काम करना पड़ेगा, जो हमारे इकोनॉमिक और सोशोलॉजी कैसे सोशल जो फैक्टर है उन पर भी काम करना होगा। इसलिए ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा, ए और बी दोनों कथन यहाँ पर सही है। और इसे इंग्लिश में कहा जाए तो आप लिख सकते हैं कि अचीवमेंट, एक मिनट रुक जाइए बच्चों, मैं पीडीएफ को तो ठीक कर लेता हूँ।
देखिए क्या है, तो achievement of sustainable development requires the integration of which component at all levels. Ecological भी हो जाएगा और economic at, economic and social दोनों होगा। यहाँ पर देखिए ऑल ऑफ द नहीं होना चाहिए, मुझसे गलत साइड टाइपिंग हो गई होगी, तो यहाँ पर आप लोग बोथ कर दीजिएगा, बोथ ए एंड बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल है देखिए आपसे एक बच्चों से पूछा हुआ है कि what is the most serious problem as far as sustainable development in agriculture is concern. देखिए जो हमारा सबसे कह सकते हैं दिक्कत वाला या फिर मैटर है सतत विकास, सॉरी, सतत विकास से जुड़ा हुआ कृषि संबंधित, वो कौन सा गंभीर समस्या ये हमें बताना है। तो अगर हिंदी में लिखा जाए तो आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको चार ऑप्शन दे दिए गए हैं कि खेती के तहत क्षेत्र का जो विस्तार किए बिना मौजूदा फसलों पर हमें क्या करना है, पैदावार बढ़ाने के लिए हमें काम करना है, फिर खेती के तहत क्षेत्र का विस्तार करके हमें उपज को बढ़ाने के लिए कार्य करना है, या फिर दोनों कथन सही है, या फिर हमें उपयुक्त में से कोई भी कथन सही नहीं है। तो देखिए यहाँ पर सवाल ही पूछा गया कि जहां तक कृषि में हम क्या कर सके, सतत विकास का रिलेशन इससे लगता है। हमें सबसे गंभीर समस्या क्या करनी है और सबसे जो मेन मुद्दा है यहाँ पर, तो खेती के जो तहत क्षेत्र का विस्तार किए बिना हमें क्या करना है, जो मौजूदा फसल हमारे खेत में लगे उनका भी क्या करना है, पैदावार हमें बेसिकली बढ़ाना है। इसलिए ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर होगा। और इंग्लिश में जो बच्चे लिखना चाहिए तो लिख लीजिएगा कि what is the most serious problem as far as sustainable development in agriculture is concern to, to raise yields on existing croplands without extending the area under cultivation. Option number A आप लोग क्या करिएगा, सही आंसर इसका टिक करिएगा। अगला सवाल है if sustainable development is neglected. देखिए अगर हम लोग सस्टेनेबल डेवलपमेंट को देखिए अगर अनदेखी कर देते हैं तो क्या हो सकता है, we shall have a safe and secure environment. क्या हम लोग एक सुरक्षित और एक ऐसे एनवायरनमेंट रह सकते हैं जहां पर सब कुछ सही चले? क्या आपको लगता है सस्टेनेबल डेवलपमेंट को अगर आप इग्नोर कर दिया ऐसा रह सकता है? तो यही देखिए यहाँ पर हिंदी में लिखा हुआ कुछ पंक्तियों में कि यदि सतत विकास की हम लोग उपेक्षा करते हैं तो क्या होगा, हमारे पास एक सुरक्षित और, अम, सुरक्षित वातावरण होगा? कभी नहीं हो सकता, याद रखिएगा। यह भविष्य की पीढ़ी के लिए अस्तित्व को खतरे में डालने वाले पारिस्थितिकी और पर्यावरण को नष्ट कर देगा। ये एकदम सही पॉइंट है, याद रखिएगा, क्योंकि हम लोग आज सस्टेनेबल डेवलपमेंट के काम इसीलिए कर रहे हैं ताकि हमारा जो आने वाला भविष्य का जो पीढ़ी है उसके लिए हम लोग जो भी इकोलॉजी बेसिक हमारे जो जनजीवन है, पर्यावरण है, उसको हम लोग बचा के रख सके, वरना ये नहीं रह पाएगा। तो इसलिए ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा, इसका सही उत्तर हो जाएगा। और इंग्लिश में हो जाएगा it will destroy ecology and environment endangering the survival of future generation. Option number B. और इसका ये सवाल का क्वेश्चन यहाँ आप लोग देख ही लिया होगा, तो कॉपी में अपने नोट डाउन करते चलिएगा सभी सवालों को। फिर देखिए हमारे पास क्या है, व्हाट आर या फिर what is the problem that can be term as environmental problem. इनमें से देखिए कौन सा जो टर्म है वो इन्वायरमेंटल प्रॉब्लम के अंतर्गत आता है, hunger, pollution, water and conflict, या फिर option number D all of this. देखिए हमसे बोला इन्वायरमेंट प्रॉब्लम से जुड़ा, हंगर भूख एक इन्वायरमेंटल पोल्यूशन नहीं है, ये जनसंख्या बढ़ने के कारण हो सकता है। वार एंड कॉन्फ्लिक्ट किसी देश का किसी पर्सन से किसी दुश्मन हो सकता है, लेकिन जो पॉल्यूशन मैटर है ये एक इन्वायरमेंट से जुड़ा हुआ मैटर है, इसलिए ऑप्शन नंबर क्या होगा, बी नंबर इसका राइट आंसर होगा। और हिंदी में कहा जाए तो वो कौन सी समस्या है जिसे पर्यावरणीय समस्या कहा जा सकता है, भूख होगा नहीं, क्या आंसर हो जाएगा इसका हमारे पास प्रदूषण इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला सवाल देखिए आपसे पूछा हुआ है
यूनाइटेड नेशन सस्टेनेबल डेवलपमेंट जो समिट हुआ था, ठीक है, ये किस आ, साल में समिट हुआ था, वर्ष 2014, 15, 16 या फिर 20। तो याद रखिए जो United Nation sustainable development summit हुआ था वो वर्ष 2015 को समिट हुआ था, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बी। हिंदी में कहा जाए तो संयुक्त राष्ट्र सतत विकास शिखर सम्मेलन डैश वर्ष में हुआ था, तो कौन सा वर्ष 2015 क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला है what is the main aim of sustainable development. Sustainable development का मेन लक्ष्य क्या है, मुख्य लक्ष्य क्या है, टू सेव द रिसोर्सेज, हाँ ये बात भी सही है। टू कंजर्व द एनवायरनमेंट, हाँ ये भी बात सही है। To think about the future generation, एकदम बात सही है। ये तीनों ही कथन देखिए यहाँ सही, इसलिए ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा, ऑल ऑफ दीज इसका सही उत्तर हो जाएगा। फिर सत्तर नंबर सवाल का हिंदी आंसर हो जाएगा कि सतत विकास का देखिए मुख्य उद्देश्य क्या है, तो संसाधनों को बचाने के लिए है, पर्यावरण के संरक्षण ये भी सही है, भावी जो पीढ़ी है उसके बारे में हमें सोचना है, और ऑप्शन नंबर डी उपरोक्त सभी, तो ऑप्शन नंबर डी या फिर उपरोक्त सभी इसका सही उत्तर हो जाएगा। फिर देखिए हमारे पास अनएम्प्लॉयमेंट जो बेरोजगारी है, ठीक है, जो हम जैसे युवाओं से जुड़ा हुआ है, वो किस प्रकार का फैक्टर का आता है, फैक्टर के अंतर्गत आता है, ठीक है, social factor, economic factor, environmental factor, physical factor. देखिए ये दोनों तो नहीं हो सकता, या तो आप इसमें टिक करिए या तो इसमें टिक करिए, लेकिन सबसे बेस्ट क्या है, एक सामाजिक फैक्टर जो सब लोगों के लिए जुड़ा हुआ है, इसलिए सोशल फैक्टर इसका राइट आंसर होगा। और हिंदी में कहा जाए तो बेरोजगारी देखिए किस प्रकार का कारक है, एक सामाजिक कारक है, ऑप्शन नंबर ए। अगला सवाल है उन्नीसवां नंबर कि व्हाट आर द एरियाज या फिर what is the areas which are to be manage in order to get sustain development. देखिए हमें सस्टेनेबल डेवलपमेंट अगर जीवन में प्राप्त करना है तो किस ऑर्डर में इसे चलना चाहिए, तो सोशल इकोनॉमिक डेवलपमेंट या फिर एग्रीकल्चर इकोनॉमिक एनवायरमेंटल या फिर social economic and user friendly या फिर सोशल ड्रास्टिक एंड एनवायरमेंटल। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा, option number A social economic and environmental, सामाजिक आर्थिक और पर्यावरण के हिसाब से हमें चलना चाहिए। तो वो कौन सा क्षेत्र है जिससे सतत विकास प्राप्त करने के संबंध किया जाता है, तो सामाजिक आर्थिक और पर्यावरण। अगला सवाल और हमारा आखिरी सवाल है कि after which activity the natural resources are exploited unprecedentedly. देखिए ऐसा कौन सा एक्टिविटी कर रहे हैं बेसिकली जिससे नेचुरल रिसोर्स हम लोग बहुत ज़्यादा हानि कर रहे हैं, ठीक है, यहाँ पे एक्सप्लोइट कर बर्बाद कर रहे हैं। पॉल्यूशन ऑप्शन नंबर है हमारे पास है, फिर हमारे पास है industrial revolution due to the outcome of Brundtland sorry Brundtland report, या फिर option number D none of this. तो कौन सा देखिए क्रिया के बाद प्राकृतिक संसाधनों का हम लोग अभूतपूर्व दोहन हो रहा है, तो हो जाएगा औद्योगिक क्रांति। इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन के बाद देखिए रिसोर्सेज का अभूतपूर्व हम लोग क्या कर रहे हैं, दोहन कर रहे हैं, तो ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा, इसका सही उत्तर हो जाएगा। और इस प्रकार देखिए आज इस टॉपिक से जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते थे आपके एग्जाम में वो सारे मैंने आपको यहाँ पर कवर करने की कोशिश की है, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। तब तक।